दोस्तो नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अबिशेक और स्वागत करता हूँ अपने चैनल क्योर एन पे दोस्तो हर कोई चाहता है कि दिन की शुरुवात अच्छी हो हर कोई चाहता है कि सौस्थ रहे, मस्त रहे और खुश रहे लेकिन ऐसा हो नहीं पाता आपको भी मालूम है क्योंकि ऐसा आपके साथ भी होता होगा इसका कारण है कि हम में से जादतर लोग दिन की शुरुवात थोड़ा गलत तरीके से करते हैं जिसका प्रभाव हमारी दिन चर्वया पर पड़ता है दोस्तों आपको ये तो मालूम होगा कि पानी के बिना जीवन संभव नहीं है इसलिए कहा जाता है कि अच्छी सेहत के लिए रोज आठ से दस गलास पानी पीना बहुत जरूरी होता है और हो सकता है कि आप ऐसा करते भी होगे और अगर नहीं करते तो आपके लिए यह समस्या है और यह समस्या कोई गंभीर बिमारी ना बन जाए इसके लिए आप आठ से दस गलास पानी कम से कम पीएं साथ ही आज हम आपको बताएंगे कि अगर सुबह खाली पेट पानी पिया जाए तो इसका क्या महत्तु है आपको बताते हैं कि द्यास साब करते हैं तो इसका महत्तु काफी बढ़ जाता है साथ ही आपको बताएंगे कि सुबह पानी पीने के क्या फाइदे होते हैं अगर आप सुबह पानी आप नहीं पीते हैं तो आप सुबह पानी पीजिए और आपको मैं जो फाइदे बताना जा रहा हूँ उसको ध्यान से समझे कि किस समय किस तरीके से पानी पीना चाहिए और किन तरीकों को हमें अपनाना चाहिए इसके लिए क्या लाब होता है देखे हमारी रेपौर्ट रोर सुबै खाली पेट पानी पीने की प्रक्रिया Water Therapy Treatment कहलाती है पानी पीने से एक घंटे पहले और पानी पीने के एक घंटे के बाद तक कुछ भी ना खाएं ठोस आहार तो भोल ही जाएं और ये भोल कर भी इसका सेवन ना करें शुरू-शुरू में एक लिटर पानी पीना थोड़ा मुश्किल होता है लेकिन धीरे धीरे आपको इसकी आदत हो जाएगी पहले दो गिलास से पानी पीए इसके दो मिलट बाद फिर दो गिलास पानी पीए इस प्रक्रिया की शुरुवात करेंगे तो संभव है कि आपको एक घंटे में दो से तीन बार पेशाप के लिए जाना पड़े लेकिन कुछ समय बाद आपका शरीर इतने पानी का आदी हो जाएगा और आपकी ये समस्या भी दूर हो जाएगी पानी पीने से दूर भागती है बीमारिया उपचार का तरीका सुबह उठने के साथ ही और ब्रश करने से पहले चार गिलास पानी पीए ब्रश करने के 45 मिनट बाद तक कुछ ना खाएं और ना ही कुछ पीएं नाश्टे में लंच और डिनर के 15 मिन्टों के बाद अगले 2 घंटे तक कुछ भी ना खाएं पीए बुढ़े और बिमार लोगों के लिए 4 गिलास पानी पीना मुश्किल हो सकता है वे थोड़ी मात्रा में शुरुवात कर बाद में इसी बढ़ा सकते हैं पानी के बिना जीवन संभव नहीं है अच्छी जीहत के लिए रोज 8 से 10 गिलास पानी पीना बहुत जरूरी है इसी के साथ अगर सुबह खाली पेट पानी पिया जाए तो इसका महत तो काफी वढ़े आता है बिस्तर से उठते ही हमें कम से कम 4 गिलास पानी पीना चाहिए इसे से आपकी पाचनकिर्या ठीक रहती है साथ ही आप कई तरह की बिमार्यों से बचे रहते हैं जापान की मेडिकल पधद की माने तो वाटर थेरपी की मदद से पुरानी और गंभीर बिमार्यों को ठीक करने में मदद मिलती है इसके अलावा वाटर ट्रेटमेंट से सीरदर्द, बदंदर्द, थाराइट्स, हिरदय की तेजगती, व्रोकाइटिस, आस्थमा, टीबी, मैगनेजियम, किडने और यूरीन से जुड़ी बीमारियों को नियंत्रिट किया जा सकता है इतना ही नहीं पानी पीने से इस इलाज में उल्टी, गैस की समस्या, डायरिया, बवासीर, मधुमे, कब्ज, आँखों से जुड़ी समस्याएं, कैंसर, मासिक धर्म में अन्यमित्ता, कान, नाक और गलिस की जुड़ी बीमारियों, यहां तक की दिल से जुड़ी बीमारियों खाली पेट, दो गिलास पानी पीए, ऐसा करने से आपके शरीर की सारी गंदगियां पेशाप के जरिये बाहर निकलेगी और आपके शरीर की सारे अंग सुचारू रूप से काम करने लगेंगे खाना खाने के आदे घंटे पहले पीए पानी खाना खाने से पहले अगर आप पानी पिएंगे तो आपको भूख थोड़ी कम हो जाएगी और आप कुछ कम खाएंगे इससे आपका मुटापप घटेगा इसके साथ ही आपका पेट भी ठीक रहेगा खाना खाने के तुरंत बाद पानी ना पिएंगे खाना खाने के एक घंटे बाद पानी का सेवन करें जिससे पेट में खाना पचाने वाला जूस अपना प्रभाव दिखा सके अगर आप खाना खाने के तुरंत पहले या बाद में पानी पिएंगे तो खाना जल्दी हजम नह अगर आपको खाना खाते वक्त प्यास लगे तो पानी की जगए दही या रायता लें इससे आपके शरीर को ठंडक मिलेगी और खाना भी आराम से हजम होगा हमारा दिमाग 75% पानी से भरा हुआ है अगर आप थकान लगने पर पानी पिएगे तो आपका दिमाग अच्छे से काम करने लगेगा और आपका मन काम में पूरी तरह से लगेगा दिन की शुर्बात पानी से करें दिन भर धेर सारा पानी पीना चाहिए जैसे जैसे शाम होने लगे पानी का सेवन कम कर देना चाहिए जिससे राद भर वातरूम की और ना जाना पड़े नहाने से पहले पानी पिए दहाने से पहले पानी पीने से ब्लड प्रेशर कम करने में सहायता मिलती है अगर गरम शावर ले रहे हो तो नहाने से पहले ठंडा पानी पीने से बचें एक्सरसाइज से पहले और आखिर में पानी पीए यह बहुत जरूरी है कि जब भी आप exercise करें तो उससे पहले पानी पी लें इससे आपकी मांस पेशियों को energy मिल सके पानी पीने से ठकान कम लगती है अगर आप ठीक से पानी नहीं पीएगे तो आप जल्द ही ठक जाएगे बिमारी प्रेगनेंसी या इस्तनपात करवाते समय पानी पीएगे अगर आप बिमार हैं तो पानी पीने से आपकी वाड़ी जल्द ही रिपेर हो जाएगी प्रेगनेंट और इस्तनपान करवाने वाली महिलाओं को आहम दिनों के मुकाबले अधिक पानी की आउशक्ता होती है इन्हें हर दिन 10 गलास पानी पीना चाहिए और डॉक्टरों को लारा ऐसी सलाय भी दी जाती है दोस्तों हम सब जानते हैं कि पानी पीना शरीर के लिए बहुत जरूरी है अच्छी हिल्थ के लिए दिन में कम सकम 8-10 लीटर पानी पीना बहुत जरूरी है लेकिन थंडे पानी की बज़ा गर्म पानी के फायदे जादा होते हैं कई रिसर्च में इस बात का खुलासा हुआ है कि गर्म पानी पीने से शरीर के अंदर जमा जहरीले ततो बाहर निकल जाते हैं साथ ही कब जुवा पेट संबंधी कई रोग ठीक हो जाते हैं इसके लावा गर्म पानी के क्या-क्या फायदे हैं हम आपको बताते हैं इस रिपोर्ट में किसी भी तरह की तुचा संबंधी समस्या हो या फिर चेहरे पर नैच्रल ग्लो लाना हो गर्म पानी इसका सही उपाय है रोज सुबह सुबह गर्म पानी पीना शुरू कर दे थोड़े ही दिनों में आपकी स्किन ग्लो करने लगेगी और बागी स्किन प्रॉबलम्स भी आपकी दूर हो जाएगी मुहासे मोहासों की समस्या लड़कियों में नहीं आजकल लड़कों में भी देखी जाने लगी है इससे बचने के लिए खाली पेट सुबैग गर्म पानी पिए इससे पिंपल से में भी छुटकारा मिल सकता है खोन की गती को बढ़ाना खून की गती यानि blood circulation को बढ़ाने में गर्म पानी बेहद ही फायदेबंद होता है Blood circulation की ठीक रहने से इंसान हर तरह की बिमारियों से बचा रहता है इसलिए आप गर्म पानी पिये या पाचन तंत्र को भी मजबूत बनाता है जुर्णिया कम करता है उल्टा सीधा खाना खाने से शरीर के अंदर विशहले पदार्थ जम जाते हैं जो शरीर को अंदर से कमजोर कर देते हैं इंसान जल्दी बूढ़ा लगने लगता है इस समस्या को रोकने के लिए सुबह गर्म पानी पिये ये आपकी तवचा की जुर्णियों को कम करता है साथ ही पेट भी साप करता है वजन कम करता है अगर वजन कम करना चाहते हैं तो गर्म पानी पीना शुरू कर दें ये आपको बिना ब्यायाम के भी फिट रखेगा बस रोज सुबह उठकर खाली पेट गर्म पानी पिये गर्म पानी शरीट से अत्रिक्त चर्वी को घटा देता है और आपका शरीट स्लिम होने लगता है पीडियेट्स में आराम पीडियेट्स के दोरान महिलाओं को अक्सर पेट दर्द की समस्या होती है क्योंकि इस दोरान पैन मसल से खिचाओ होता है जो पेट दर्द का कारण बनता है ऐसे में एक गिलास गुनगुना पानी पीने से दर्द में राहत मिलती है नाक और गले की समस्या में आराम अगर नाक और गले में दिक्कत हो तो गर्म पानी के अन्य फाइदे बुखार होने पर अगर प्यास लगे तो ठंडा पानी ना पीए इसकी जगे गर्म पानी पीना फाइदे बंद होगा जादा तर बिमारिया गंदा पानी पीने से होती है ऐसे में गर्म पानी को ठंडा करके पीने से पेट की कोई बिमारी नहीं होती गर्म पानी कफ और सर्दी की फरेशानी को दूर करता है खाली पेट सुबह एक गलास गर्म पानी में नीबू डाल कर पीने से शरीर की प्रतिरोधक शम्ता बढ़ती है और शरीर को बिटामिल सी भी मिलता है दोस्तों बच्पन से लेकर आज तक हमें यही बताया गया है कि हमें रोज आठ गिलास से जादा पानी पीना चाहिए लेकिन शायद ही कोई इस नियम को फॉलो करता हो क्योंकि सब प्यास लगने पर ही पानी पीते हैं पानी के हमारे शरीर को बहुत सारे फायदे होते हैं चेहरे पर चमक आती है वालो का जढ़ना बंद होता है पेट की समस्या और मुटापे जैसी कई समस्याओं का हल पानी से ही मिलता है लेकिन इन सब का फायदा तभी होता है जब पानी का सेबन सही समय पर किया जाए गलत समय में पिया गया पानी कई बिमारियों को नियोता भी देता है आज आपको भी पता चल गया कि पानी कितने फायदे बंद होता है साथ ही आपको ये भी पता चल गया कि पानी पीने के तरीके और किस समय हमें पानी पीना चाहिए तो दोस्तों आप भी इस जानकारी को अपने दिन चर्रह में शामिल कीजिए और अपनी सेहत के प्रति सजग हो जाएं क्योंकि सच कहा गया है कि health is wealth health से बड़ी कोई पूंजी नहीं है यदि आपने इस पूंजी को संभाल लिया तो आप सबसे धनी ब्यक्तियों में से एक कहलाएंगे आशा करता हूँ कि आप ऐसे ही करेंगे और आपको हमारे दुआरा दीगे जानकारी अच्छी भी लगी होगी ऐसी जानकारी के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए और हमारा चैनल क्योरेन सब्सक्राइब करिए और अब इजाज़त दीजे मुलकात करते हैं आप से किसी दूसरी जानकारी के साथ दूसरे प्रोग्राम में तब तक के लिए नमस्कार